My dear student, मैं हूं ROMESH MANI TRIPATHI। तो आज हम बात करने वाले हैं बेटा REACTION OF ETHER WITH HI, ether की रिएक्शन हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ। तो अब इस ईथर की रिएक्शन HI के साथ कराओगे तो आपका कौन सा मैकेनिज्म फॉलो करता हुआ ये प्रोडक्ट बनाएगा, SN1 या SN2। तो मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा और इसकी कंप्लीट मैकेनिज्म भी बताऊंगा। क्लियर बेटा? उसके पहले मैं बता दूं कि मैंने SN1, SN2, SN2 से रिगार्डिंग, अ, अ, सभी प्रॉब्लम्स, SN1 से रिगार्डिंग मैंने 3 वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं कि किस किस रिएक्शन में SN1 लगेगा, फिर SN1 की कंप्लीट एक्सप्लेनेशन हमने दिया है। क्लियर बेटा? तो प्लीज़ अगर आप, अ, इस वीडियो को देखने वाले हैं तो इससे पहले मैं कहूँगा कि आप प्रीवियस वीडियो जो मेरे SN1 और SN2 के उसको प्रॉपर देख लीजिए। क्लियर बेटा? तो हम स्टार्ट करते हैं कि R1 R2 की रिएक्शन HI के साथ कराओगे तो कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। तो पहली चीज़ आप देखिएगा, अगर ये R1 O R2 ये आपका ईथर है, ये आपका क्या है बेटा, ईथर, ये हमारा ईथर है, ये लिंकेज जो होती है ईथर की होती है। अब ये हमारा जो एल्काइल पार्ट है यहाँ पे, ये यहाँ पे, ठीक, एल्काइल पार्ट ये हमारा प्राइमरी भी हो सकता है, सेकेंडरी भी हो सकता है और टर्शियरी भी हो सकता है। ठीक, अगर कोई एक एल्काइल ग्रुप अगर हमारा टर्शियरी हो गया, इन दोनों आर वन are to, ये आर वन कुछ भी हो, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी, एक are to अगर टर्शियरी हो गया, 3 डिग्री हो गया, तो उस केस में SN1 मैकेनिज्म होगी। उस केस में क्या होगी बेटा, SN1 मैकेनिज्म. ठीक है, अब आपको डाउट आ रहा होगा प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी क्या है, तो देखिए सिंपल सा है, जैसे आपका इस आर वन की जगह अगर आपने सिंपल सा लगा दिया C S three C H two, ये तो ये हो गया प्राइमरी वाला। अगर सेकेंडरी करना हो तो देखिए सेकेंडरी वाला C S three C H C S three, तो इस ग्रुप से जुड़ा होगा तो ये सेकेंडरी हो जाएगा। अगर हमारा C S three C C S three C S three इससे जुड़ा होगा ये ऑक्सीजन, तो ये टर्सेरी वाला हो गया, टर्सेरी ग्रुप। ठीक है, तो आपको प्राइमरी सेकेंडरी टर्सेरी समझ में आ गया। अगर इन आर वन are to में से मैंने बोला कोई भी एक ग्रुप टर्सेरी 3 डिग्री वाला हो गया तो वो किस मैकेनिज्म को फॉलो करेगा, SN1 मैकेनिज्म को। पहला केस ये समझ में आ गया होगा। ठीक है बेटा, दूसरा देखते हैं, अगर इस आर वन are to में से दोनों, अगर बाई चांस ये देखिए आर वन ये ओ आर टू, ये ईथर। अगर ये भी प्राइमरी या सेकेंडरी हो और ये are to भी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हो तो वो उस केस में आपका SN2 मैकेनिज्म फॉलो होगा। तो आपने क्या देखा कि डिग्री ऑफ एल्काइल को देख के आपने बता दिया कि SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा या SN2। अगर ईथर में एक भी 3 डिग्री एल्काइल हो गया, ठीक है, तो वो SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। अब 3 डिग्री हम SN1 मैकेनिज्म में आप जानते हो कि कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है। मैं यहाँ ये भी कह रहा हूँ कि अगर ये 3 डिग्री हुआ या फिर कोई ऐसा कार्बोकैटायन डेवलप हुआ जो काफ़ी स्टेबलाइज है, तो उस केस में भी आपका SN1 मैकेनिज्म फॉलो होगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैंने बोला ये 3 डिग्री तो कंपलसरी कंडीशन है ही नहीं, है ही है कि SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा, बट इसकी जगह 3 डिग्री की जगह ऐसा कोई, अ, आपने ले लिया ग्रुप जो, अ, SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करता हुआ जो कार्बोकैटायन बनाए वो अगर मोस्ट स्टेबल बन रहा है तो उस केस में भी वो SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। इसको हम और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, तो इसको नोट कर लीजिए आप। बेटा आपके सामने ये प्रॉब्लम है, ये है आपके सामने ईथर की रिएक्शन एच आई के साथ। अब आप देखो इधर ईथर के इस साइड में टर्शियरी लगा हुआ है, टर्शियरी ग्रुप 3 डिग्री अल्काइल लगा हुआ है, इधर नॉर्मल प्राइमरी लगा हुआ है। तो आपको पता चल गया कि ये 3 डिग्री वाला जो टर्शियरी ग्रुप लगा हुआ है या 3 डिग्री अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, कहीं ना कहीं ये कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो करेगा बेटा, SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करता हुआ आगे बढ़ेगा। क्लियर, यहाँ से समझ में आ गया SN1 मैकेनिज्म। अब एच आई के बारे में देखिए, एच आई जब टूटता है तो क्या होगा, एच प्लस आई माइनस के फॉर्म में टूटेगा, एच प्लस आई माइनस के फॉर्म में। अब ये H plus आपका इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट एलिमेंट है, इसी H plus को प्रोटॉन भी बोलते हो, और इसको क्या, किसकी चाहत होगी, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है तो ये इसको इलेक्ट्रॉन की चाहत होगी। क्लियर बेटा? तो क्या होगा कि ये ईथर के ऑक्सीजन के पास लोन पेयर होता है, ये क्या करेगा, अपना लोन पेयर इस H plus को दे देगा और बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगा। तो क्या बनेगा देखिएगा ध्यान से, देखिएगा बेटा, सी एच थ्री, ये हमारा जब ये ऑक्सीजन ने इस H plus को दिया तो ये बॉन्ड का तो फॉर्मेशन कर लिया, लेकिन इस पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और ये as it is C H two C H three हो जाएगा, C H two C H three, ठीक, ये एज इट इज हो गया। अब आप देखिए कि इस ऑक्सीजन पे, इस ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया और जो कि हाईली अनस्टेबल है, क्योंकि ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इस पे पॉजिटिव चार्ज कभी भी नहीं रह सकता। तो ये अपने आप को न्यूट्रल करेगा। न्यूट्रल करेगा तो आपके पास दो ऑप्शन है बेटा बॉन्ड तोड़ने के लिए। ये तो OH बॉन्ड तो टूटेगा नहीं, क्यों? क्योंकि जस्ट रिसेंटली इसने फॉर्म ही किया है, न्यूली बॉन्ड फॉर्म किया है OH बॉन्ड। तो अब आपके पास एक ऑप्शन, ये बॉन्ड तोड़ सकते हो या ये तोड़ सकते हो। तो अब यहीं पे आपको क्विक डिसीजन लेना कि आपको SN1 मैकेनिज्म फॉलो कराना। तो अगर आप ये बॉन्ड तोड़ते हो, अगर ये बॉन्ड तोड़ते हो तो इधर निगेटिव और इधर पॉजिटिव आ जाएगा। और ये पॉजिटिव आप जानते हो थ्री डिग्री का है, ये पॉजिटिव चार्ज थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन बनेगा, तो थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन स्टेबल होता तभी तो SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। तो ये बॉन्ड इधर की ओर टूटेगा और प्रोडक्ट क्या बनाएगा, देखिएगा बेटा, जब स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा उसी की केस में क्या हो जाएगा, आप तोड़ के देख लोगे बॉन्ड, उस केस में SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। क्लियर बेटा, ये पॉजिटिव हो गया, कार्बोकैटायन बन गया, और ये क्या होगा C S three C S two O H, क्योंकि ये बॉन्ड जब टूटेगा तो ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लेके शिफ्ट होगा, तो ये पॉजिटिव और ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लेके न्यूट्रल हो जाएंगे, तो बनेगा क्या C H three C H two O H. तो साइड प्रोडक्ट आपका क्या होगा C H three C H two O H. Clear बेटा, C H three C H two O H हो गया। अब ये कार्बोकैटायन बन गया, ये थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन है, और थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन आपको पता है स्टेबल है, होता है, तभी तो SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। SN1 मैकेनिज्म में क्या होता है कि कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है आरडीएस स्टेप में, यही स्लो स्टेप होगा आपके लिए, आरडीएस स्टेप होगा, slow step, rate determining step. फिर आपका न्यूक्लियोफाइल क्या है यहाँ पे, आई माइनस, आई माइनस क्या करेगा, अब इस पे आई माइनस अटैक करेगा इस कार्बन पे। क्लियर बेटा, इस वाया SN1 मैकेनिज्म, क्योंकि SN1 में क्या होता है बेटा, पहले कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है, फिर न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है सेकंड स्टेप में। तो प्रोडक्ट क्या बना बेटा, C S three C S three C S three I. Clear. तो आपको लगा कि देखिए आपका ये एल्काइल आयोडाइड बन गया और साथ में एल्कोहल, तो आपका ये भी प्रोडक्ट बना और ये भी बना। क्लियर बेटा कि नहीं क्लियर? तो अच्छा, अब आपको इसको थोड़ा सा मैंने सीक्वेंस वाइज एक मैकेनिज्म के थ्रू एक्सप्लेन किया है, बट आप इसको थोड़ा सा क्विक, अ, प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करो। देखो कैसे बना, आपके पास ये प्रोडक्ट बना और आपके पास ये प्रोडक्ट बना, ठीक है बेटा, दो प्रोडक्ट बना, तो कैसे बना आप खुद सोचो। ये ईथर है, आपने पहचान लिया, ये टर्सेरी है, ये वाला ग्रुप टर्सेरी है, टर्सेरी ग्रुप में SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करता है। अब आपके सामने है एच आई, तो एच आई मतलब एच प्लस आई माइनस, तो क्या किया आपने, एच प्लस दे दिया। एच प्लस देने के बाद क्या होगा कि ये वाला पूरा फिनोमिना हो गया। अब आपको यहाँ से बॉन्ड तोड़ना है, या तो ये बॉन्ड तोड़ो या तो ये बॉन्ड तोड़ो। तो आपको समझ में आ गया SN1 मैकेनिज्म, हम उधर से बॉन्ड तोड़ेंगे जिधर से स्टेबल कार्बोकैटायन बन जाए। तो हमारा आपको पता है कि जब ये बॉन्ड इधर की ओर टूटेगा, ये बॉन्ड इधर की ओर टूटेगा तभी पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, तभी तो कार्बोकैटायन स्टेबल होगा। उसी पॉजिटिव चार्ज को ये आई माइनस देना, डायरेक्ट प्रोडक्ट बन गया। और ये C S three C S two O को एक एच दे दो, तो डायरेक्ट दोनों प्रोडक्ट आप बना सकते हो कि नहीं। क्लियर? चलिए इसको नोट डाउन के लिए सेकंड एग्जाम्पल करते हैं। फिर इसके लिए मैंने एक नेक्स्ट प्रॉब्लम दी है, कुछ उसी से मिलता जुलता प्रॉब्लम है। अब इसमें भी आपको पता है कि बेटा इस ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ये आपका टर्सरी ग्रुप है, ये आपका नॉर्मल मेथाइल है। तो आपको पता चल गया कि हाँ ये कहीं ना कहीं SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करता हुआ आगे बढ़ेगा। अब देखते हैं वन वन स्टेप करके, आप वन वन स्टेप करके प्रैक्टिस भी करिएगा और डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाने की भी कोशिश करिएगा, मैं उसकी भी तरीका बताता हूँ आपको। देखिए ये क्या होगा, ये लोन पेयर इस एच प्लस को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, या कह दो ये इस ऑक्सीजन के लोन पेयर ने इस एच प्लस को दे दिया, ठीक है। तो क्या बना लेगा, C H three C H three सी एच थ्री और ये आपके पास ओ, और इस ओ से ये वाला एच बॉन्ड बन गया तो एच बना लिया, लेकिन इस पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि इसने लोन पेयर को दिया, तो जो डोनर होता है उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा और नॉर्मल सी एच थ्री। अब आपको पता है ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज हाईली अनस्टेबल, ये बॉन्ड तोड़ने की कोशिश करेगा, ओ एच बॉन्ड नहीं टूटेगा। क्यों नहीं टूटेगा? क्योंकि जस्ट न्यूली बॉन्ड फॉर्म्ड है, कभी टूटेगा नहीं। तो क्या टूट सकता है, या तो ये सी ओ बॉन्ड टूटे या ये सी ओ बॉन्ड। तो आपको पता है कि SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करता हुआ आगे चलेगा। और दूसरी चीज़, अगर ये बॉन्ड इधर की ओर टूटा तो यहाँ पे जो पॉजिटिव डेवलप होगा वो थ्री डिग्री का होगा, थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन होगा, यहाँ पे थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन, और थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होता है। तो आपने क्या किया, कार्बोकैटायन को डेवलप करा लिया, कार्बोकैटायन को आपने डेवलप करे, और थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन ये स्टेबल है, प्लस ये क्या हो जाएगा C S three O H, ये आपका एल्कोहल बन गया, C S three O H alcohol बन गया। अब नेक्स्ट स्टेप में जब कार्बोकैटायन आपका बन गया तो क्या होगा बेटा, जो यहाँ से न्यूक्लियोफाइल आई, आई माइनस है वो क्या करेगा, इस कार्बन पे अटैक करेगा और प्रोडक्ट बना देगा। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, C S three C H three C H three और ये आई, आपने ये देखो ये आपका प्रोडक्ट बन गया, ये वाला, और ये भी प्रोडक्ट आपका बना। तो इस रिएक्शन कराने से जब ये ईथर की रिएक्शन एच आई के साथ करा दो तो एल्काइल आयोडाइड भी आपका प्रोडक्ट बनता है और एल्कोहल भी बनता है, एल्कोहल भी बनता है। तो अब डायरेक्ट देखिए क्या है, अब इसको इन दोनों प्रोडक्ट को डायरेक्ट बनाना है इससे। अब देखिए खुद सोचिए कि आप यहाँ से देखिए कि ये थ्री डिग्री का SN1 मैकेनिज्म, तो आप यहीं से बॉन्ड तोड़ो, इधर होगा माइनस, इधर होगा प्लस, ये प्लस थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन होगा, प्लस को क्या चाहिए होगा माइनस, तो प्लस ये इस पे कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये माइनस को ले लेगा, आई माइनस को, तो ये प्रोडक्ट बन गया, और इस पे माइनस आ गया था तो C S three O H बन जाएगा, डायरेक्ट बना दिया आपने, और ये मैकेनिज्म के थ्रू भी बना दिया आपने। ठीक है बेटा, प्रैक्टिस करोगे तो धीरे धीरे आ जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। अब आपके पास है question number three and question number four. Question number four JEE का क्वेश्चन है, 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, इसने एच आई की जगह एच बी आर लिख ला, कोई दिक्कत नहीं, कॉन्सेप्ट वही लगाना है। ठीक, अब पहले इस प्रॉब्लम को करते हैं फिर इस प्रॉब्लम को करते हैं। ठीक है, दोनों में देखते हैं कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो करता है। ठीक, आपको पता है इस ऑक्सीजन के पास क्या है बेटा, लोन पेयर, ये H प्लस आई माइनस पे टूटेगा पहले स्टेप। ये लोन पेयर क्या करेगा, इस H प्लस को कोऑर्डिनेट करेगा, ये लोन पेयर क्या करेगा, इस H प्लस को देगा। ठीक है, और क्या करेगा, बॉन्ड का फॉर्मेशन, क्योंकि H प्लस यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है, इसको इलेक्ट्रॉन पेयर की ज़रूरत है। तो क्या बन जाएगा देखिएगा, जो मैं बताता ही आ रहा हूँ बेटा कि आपको ऐसे ऐसे फॉलो कराना है एक स्टेप बाय स्टेप, इसको आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत ईजी वे में आपको चीज़ें बहुत ही क्लियर समझ में आ जाएंगी। अब अगर ये बॉन्ड बनाया इस हाइड्रोजन के साथ, ये ऑक्सीजन ने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन दे के इस H प्लस से बॉन्ड बना लिया तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। वही कहानी, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, पॉजिटिव चार्ज हाईली अनस्टेबल है, तो ये बॉन्ड को तोड़ना चाहेगा। कौन सा बॉन्ड टूटेगा, ओ एच बॉन्ड टूटेगा नहीं। क्यों नहीं टूटेगा, न्यूली बॉन्ड फॉर्म्ड है, मतलब नया बॉन्ड बना हुआ है। आपके पास ये ऑप्शन है, या तो ये बॉन्ड तोड़े या तो ये बॉन्ड तोड़े। आप खुद सोचो कि इसके पास दो केसेस हो जाए, तो ये बॉन्ड तोड़े या तो ये बॉन्ड, लेकिन अगर इसने ये वाला बॉन्ड तोड़ा देखो अगर इसने ये वाला बॉन्ड तोड़ा तो ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस कर रहा है, मतलब ये बहुत ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन कर सकता है यहाँ पे। ये पॉजिटिव चार्ज इस कार्बन पे आने की वजह से ये रेजोनेंस करेगा, positive charge single double single double पूरा रेजोनेंस कर रहा है, तो ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे काफ़ी स्टेबल है, तो काफ़ी स्टेबल है तो कहीं ना कहीं बॉन्ड इस डायरेक्शन में ही टूटेगा। अगर आप सोचो इधर से तोड़ोगे तो इधर तो आपने तोड़ दिया तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज नॉर्मल मेथाइल पे आ गया, और मेथाइल पे पॉजिटिव चार्ज कभी डेवलप ही नहीं हो सकता क्योंकि हाईली अनस्टेबल होता है, तो बॉन्ड टूटेगा इधर से ही। समझ में आ गया कि उधर क्यों नहीं टूटेगा, ठीक है बेटा। तो अगर ये टूटा बॉन्ड तो क्या बनेगा, देखिएगा ये आपका बॉन्ड इधर टूटा तो C S three O H तो बन जाएगा, C S three O H तो आपका बन-, आपने बना दिया, C S three O H आपने बना दिया, प्लस क्या बन जाएगा, ये आपका बेंजाइलिक कार्बोकैटायन, इसको बोलते हैं बेंजाइलिक कार्बोकैटायन, ठीक। ये आपने सी एच टू प्लस, ये स्टेबल कार्बोकैटायन है। तो अब कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो कर रहा है, SN1, क्योंकि कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन का मतलब ही होगा SN1 मैकेनिज्म को। अब क्या होगा, आई माइनस क्या हो जाएगा बेटा, एज ए न्यूक्लियोफाइल इस कार्बोकैटायन पे अटैक करेगा, इस कार्बोकैटायन पे क्या करेगा, अटैक करेगा, क्या बना लेगा, बेंजाइल आयोडाइड बना लेगा, सी एच टू आई। क्या बन गया बेटा, C H two I is a product, ठीक है। इस सी एच टू पे ये आई जाके जुड़ गया तो C H two I is a major product, इसको बोलते हैं बेंजाइल आयोडाइड। तो अब आपका ये प्रोडक्ट बन गया और एक अल्कोहल प्रोडक्ट बना, क्योंकि आपको ईथर का जब भी आप एच आई के साथ रिएक्शन कराओगे तो क्या बनेगा, एक आयोडाइड का प्रोडक्ट बनेगा और एक अल्कोहल का बनेगा। अब डायरेक्ट यहीं से सोच लो कि आपने इस H plus को अटैक करा दिया तो अब आपको ये बॉन्ड ये बॉन्ड तोड़ना है, तो भाई ये देखो कि अगर ये बॉन्ड इधर तोड़ा तो इधर पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है, तो यहाँ पे जब पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा स्टेबल है तो अब आई माइनस इसी कार्बन पे जुड़ेगा, ये जुड़ गया और यहाँ पे C S three O H बन के अल्कोहल का प्रोडक्ट बन गया। क्लियर बेटा कि नहीं? तो कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो करता हुआ है, SN1। दूसरी प्रॉब्लम जेई की प्रॉब्लम है, 2010 की प्रॉब्लम है, जिसको देखिए बहुत ही इजी है। देखिए H plus B R minus, oxygen के पास लोन पेयर, ये क्या हो जाएगा, इसको कोऑर्डिनेट करेगा, कोऑर्डिनेट करने के बाद क्या बनेगा देखिएगा बेटा, ये देखिए ये आपका ये O हो गया, ये H हो गया, ये पॉजिटिव और ये सी एच थ्री। अब आप ये सोचो कि ये पॉजिटिव चार्ज तो हाईली अनस्टेबल है तो ये बॉन्ड तोड़ना चाहेगा। अगर आपने ये बॉन्ड, चलिए दो केसेस हैं, देखिए या तो ये बॉन्ड तोड़े, अगर आपने ये वाला बॉन्ड तोड़ा, एक मैं बता रहा हूँ, तो अगर आपने ये वाला बॉन्ड तोड़ा तो ये निगेटिव इस पे आ जाएगा पॉजिटिव। बेंजीन रिंग पे कभी भी पॉजिटिव चार्ज हाईली अनस्टेबल होता है, तो ये चीज़ तो प्रोसेस अब नहीं हो पाएगा। अगर आप ये सोचो, दिमाग लगाओ कि भाई चलो हम इधर से बॉन्ड तोड़ते हैं, तो अब ये तोड़ते हैं तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और मेथाइल कार्बोकैटायन कभी फॉर्म ही नहीं हो सकता, तो ये भी केस गलत हो गया।
ठीक है, तो अब क्या होगा, अब इस केस में SN2 मैकेनिज्म फॉलो होगा, मतलब कि अब कोई कार्बोकैटायन डेवलप नहीं होगा, अब डायरेक्ट जो होगा न्यूक्लियोफाइल, ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, अब जो आई माइनस है अब वो उस कार्बन पे अटैक करेगा, ध्यान से सुनिएगा, अब बॉन्ड की ब्रेकिंग दोनों नहीं होगी, बॉन्ड नहीं टूटेगा। अब क्या होगा, डायरेक्ट न्यूक्लियोफाइल, क्योंकि अब इस कार्बन पे अटैक करेगा, नहीं इस कार्बन पे नहीं अटैक करेगा, क्योंकि ये कार्बन एस एन, ये कार्बन लेस बल्कि है, तीन तीन छोटे छोटे हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, ये लेस बल्कि है। अच्छा बी आर माइनस है आपका, B R minus, B R minus क्या करेगा, न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक करेगा, इस कार्बन पे S N two mechanism, via S N two mechanism की डायरेक्ट अटैक करेगा। इस पे क्या करेगा बेटा, डायरेक्ट अटैक करेगा तो वाया SN2 मैकेनिज्म। जब इस पे ये अटैक करेगा तो ये बॉन्ड धीरे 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 टूट के निकल जाएगा साइमल्टेनियसली, तो आपका क्या बन जाएगा, इधर देखिए आपका प्रोडक्ट बना ओ OH और प्लस ये सी एच थ्री से ये बी आर जुड़ गया, तो आपका C H three B R बन गया। क्लियर बेटा, कौन सी मैकेनिज्म को फॉलो करते हैं, SN2। अभी आपको बताया था मैंने स्टार्ट में कि अगर कार्बोकैटायन स्टेबल बन रहा है तब तो SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे, अगर कहीं से भी कार्बोकैटायन स्टेबल नहीं बन रहा है तो आप क्या करोगे, SN2 मैकेनिज्म, मतलब न्यूक्लियोफाइल उस कार्बन पे डायरेक्ट अटैक करा दोगे जो लेस बल्कि होगा। अच्छा इस कार्बन पे क्यों नहीं अटैक, क्योंकि ये खुद सोचो ये इस ग्रुप से घिरा हुआ है, बड़े ग्रुप से, प्लस ये दो कार्बन से घिरा हुआ है, तो कहाँ अटैक कर लेगा। ठीक है, समझ में आया कि नहीं आया? तो आपने SN2 मैकेनिज्म के थ्रू ये प्रोडक्ट बना दिया, ये जेई की प्रॉब्लम थी। ठीक है बेटा, आपने फिनॉल बना दिया प्लस मिथाइल ब्रोमाइड बना दिया। नेक्स्ट प्रॉब्लम है, देखिए ये करिए। अब आपको पता है इस ये ईथर है, क्या करोगे, ये H plus I minus, first step में क्या करोगे, सिंपल सा देखिए, ये प्रोटोनेट हो जाएगा, इस ऑक्सीजन के जो प्रेजेंट लोन पेयर है इसने H plus को कोऑर्डिनेट कर दिया। कोऑर्डिनेट करने के बाद क्या बनेगा देखिएगा ध्यान से, आपकी बेंजीन रिंग तो ऐसे एज इट इज़ बनी रहेगी वाली रिंग, ये O ये H बना लेगा, ये पॉजिटिव चार्ज आ ही जाएगा क्योंकि इसने लोन पेयर को कोऑर्डिनेट किया, प्लस सी एच टू और ये। अब देखिए क्या मेन आपके पास क्या है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना बेटा कि अब आपको पता है कि ये ओ एच बॉन्ड नहीं टूट सकता, अब आपको पता है कि या तो ये बॉन्ड टूटेगा या तो ये बॉन्ड टूटेगा, तो आप खुद दिमा-, दिमाग लगाओ बेटा कि अगर ये बॉन्ड, ये ऑक्सीजन और कार्बन में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है, तो ये बॉन्ड इधर टूटे, अगर इधर टूटेगा तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस कर रहा है, मतलब ये बेंजाइलिक कार्बोकैटायन है, तो यहाँ पे बॉन्ड तोड़ने से ये कार्बोकैटायन स्टेबल बन रहा है, तो स्टेबल बन रहा है मतलब ये बॉन्ड टूटेगा। क्लियर? ये बॉन्ड नहीं टूटेगा क्योंकि अगर ये बॉन्ड टूट तोड़ोगे तो पॉजिटिव चार्ज बेंजीन रिंग पे आ जाएगा, इस रिंग पे आ जाएगा, और कभी भी रिंग पॉजिटिव चार्ज इस बेंजीन रिंग पे हाईली अनस्टेबल होता है, तो यही टूटेगा क्योंकि यहाँ पे स्टेबल कार्बोकैटायन मिल रहा है। ठीक है, तो देखिए क्या होगा आपके सामने, ये जब बॉन्ड टूटा ऑक्सीजन की तरफ तो ये तो पूरा फिनॉल बन गया, ये तो आपका फिनॉल बन गया।
ये आपका क्या होगा, फिनॉल बन गया, ठीक है बेटा, ये आपका फिनॉल है, फिनॉल है। प्लस क्या है कि ये जब बॉन्ड टूटा तो ये क्या होगा, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन बन गया, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन बन गया, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन बन गया, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन बन गया। अब ये बेंजाइलिक कार्बोकैटायन जब बन गया, स्टेबल हो गया, तो अब यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल है आई माइनस, वो क्या करेगा, वो करेगा इस पे अटैक करेगा, क्योंकि कार्बोकैटायन के फॉर्मेशन के बाद न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है। क्या, कौन सी मैकेनिज्म फॉलो होगी, SN1। क्लियर बेटा, क्योंकि कार्बोकैटायन बन गया है देन अटैक कर रहा है, तो आपका क्या बन गया, बेंजाइल आयोडाइड बन गया। क्या बन गया, बेंजाइल आयोडाइड बन गया। क्लियर। अब चाहो तो ये दोनों प्रोडक्ट डायरेक्ट भी आप बना सकते हो, यहीं से देख के बना सकते हो कि मेरे को अब इन दोनों बॉन्ड को तोड़ने तोड़ना, चाहे ये तोड़ो चाहे ये तोड़ो। अगर इधर इधर तोड़ा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, पॉजिटिव को निगेटिव दे दो तो ये सी एच टू आई बन गया, यहाँ पे निगेटिव आया तो ये एच प्लस ले लेगा, ये फिनॉल बन गया। क्लियर बेटा। तो ये मैंने आपको एक बता दिया पिछले तीन चार वीडियो से कि SN1 मैकेनिज्म किस किस टाइप्स के रिएक्शंस में होती है। इसके पहले मैंने बताया था कि भाई अल्कोहल की रिएक्शन एच एक्स के साथ कराओगे तो भी उसमें SN1 मैकेनिज्म को फॉलो करता हुआ आगे बढ़ेगा। मैंने ईथर की रिएक्शन एच आई के साथ करा के आपको बता दिया कि कब SN1 फॉलो होगा, कब SN2 फॉलो होगा। तो प्लीज़ बेटा अगर किसी चीज़ किसी भी टाइप का डाउट हो या किसी भी टाइप की क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट में जाके आप शेयर कर दीजिए, मैं उससे रिलेटेड क्वेरी आपकी सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा, उससे रिलेटेड अपलोड भी करूंगा, ये मेरा आपसे प्रॉमिस है। तो प्लीज़ बेटा अगर चीज़ें अच्छी लग रही हैं, पॉजिटिव लग रही हैं, तो प्लीज़ मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए आ, मुझे एक मोटिवेशन मिले आप लोगों की तरफ से, तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लोगों को सजेस्ट करते हुए चलिए। चलिए, all the best, God bless you.